यशो मती मैया के नंद लाला खेल खेल रहे हो नाराया इत्ता तो बता दो कि मेरे यहां आने का उदेश क्या है बस कुछ समय की प्रदिक्षा और सेज है उड़ना तुमने सिक रही सब कुछ पता चल जाएगा मैयाने सिग्रा आने को कईती नाव गयो तो डन मिलेगो टन्ड हाँ मुझे तो आज ही मिलो है एक से बूबी से पाड़ी सुनाने चे ना सुना पायो मैयाने मेरी सोचो दो गुना दन्ड मिलतो है मुझे कपी मैया उल्टी टांग पे खड़ा कर दे थी तो कपी दादी सीधी टांग पे अच्छा ये ना संदोलिन बन जातो है तो क्या सबको अपनी मैया से डन्ड मिलतो है आँ दाओ आपको भी हाँ मिलतो तो है यू तुम्हे कभी डन नहीं मिला पाना हाँ एक बार कान पकड़ा था मैयाने और एक बार डाटा भी था बडन तो कभी ना मिलो वैसे काना धन्ड का भी एक लाब होतो है नाब हाँ सारी माय पहले डन्ड देती है और फिर तो गुना प्रेम करती है जित्ता करा डन उत्ता दे जारा प्रेम हाँ तो मैं भी आप जाके मैया से बहुत सारा डन्ड मागूंगो मांगने से नाम इस है डन्ड वो दो कच्छू गड़बर करें तो मैया अपने आभी ने देती है अरे काना कहां चले अपनी मैया से डन्ड मांने मैया की ममतार उसके सारे डोप देखने के लिए तो चैनम भी आ है मैंने तो मैया से डन्ड पाने और उस डन्ड के बार तो गुणा उसने पाने से वन्चित क्यो राओं मुझे भी डन्ड चैहिए श्री हरी श्री नारायान जाओ आप रभू रुक क्यों गये मुझे लगा कोई मुझे पुकार रो है श्री हरी आज तु बहुत विलंभुगाओ है सिख्रई तयार होके सारे कारे भी नटाने है जे गजरा वजसे यह जानकी कर रहे गया होको कानह से विजवा देती हो अरे जे तु मैं लेकर आयों तुम्हारे लिए तुम्हारे केसों में सजकर ना जे और भी संदर हो जाएको जे आप लेकर आयों अच्ची है कित्ती भाग्यवान हूं है आज कित्ते माह के बाद माह ही ना कित्ते वर्सों बाद मेरे पती देव को जे स्मृत्ती आई है कि मुझे गजरे कित्ते प्रिये हैं कित्ते प्रेम से लायों फिर भी ताना मार रहे हूं ताना ही मैं तो छुपो है क्या क्या अब आप मुझे तयार होने दो, पक्का पैनूंगे जाओ मांगने से नाम मिलते है डंड वो दो कच्चु गडबर करें, तो मया अपने आभी दे देती है लल्ला, थोड़ दे, पेरे बाबा बहुत प्रेम से लाएं मेले दे तानहा चुमा करना मया, लल्ला आपना घजरा गिरा दिया, ये तो गंदा होग्यों, अब आप मुझे डर्ण दोगी इत्ती छोटी सी बात के लिए, मैं अपने लल्ला को दंड क्यों दोँगी भला इसे धो के पहन लूँगे अब इससे छुईओ मती, बहुत इसे इसे जै लोग कर लो बात, मया ने तो दंड दिया ही नहीं, कुछ बड़ा करना होगो ऐसी कौन सी शरारात करूं कि महीं असर टंड मिल जाए चानोजी, इत्ती सारी माकन के मटकिया बाहर रखरो, दूबला और बंसी सगड में रखवा देंगे निकट के गाउं में सूखे का प्रकोग बढ़गो है तनिक साहता हो जाएगी ध्यान से जी, अभी अभी पूरा घर स्वच क्यो है मैंने बाबा ठेरो मैं दे आपकी साहता घरतो हूँ अरे काना रहने दे मैया अभी अभी तो सच हुआ था मैंने फिर से रंदा कर दियू अब तो पकाट अंड हो गिया कोई बात ना है लला तेरी भावना तो अच्छी थी ना वो ही महत्वपूर्ण है सवच तो फेर हो जाएगो जा, पोचने के लेक बस्तर लेया मैया ये वाला ना ना इत्ता सुन्दर मलमल का बस्तर है उसे द्यार्त क्यों करे ठर छोटा सा बस्तर है ये सो दा क्या कारे आएगो क्या पतो, कभी अफसर पड़े पे कारे आही गया तो मैया भी ना येते जो जाती है वस्तूसी भी यह सब बुड़े जब छोड़ना हो तब कैसे समाली की स्वेम को लगतो है फिर से तिर्वस्वर मैं बोल दियो मैंने यह ठीक है भाईया आप जे बार लिया लहाँ ते ऐसा क्यों कहा इन्होंने या यह कोई संकेत है क्या काना कोई संकेत देरो है लो मोसी काना मिट्टी क्यों खोद रहे तूं मिट्टी काना कचुना है छोड़ उसे क्या वसक है बाबा अच्छा ठीक काना उसे ही कह रहे रहे है कचुन तो है यहाँ क्या अच्छा रहे यहाँ क्या क्याँ नंदफावन लिख्यों इसे लो जे या कहा से आई बाबाचा हम होएंगे वह तो नंदबवन होगो चाल कुकुल में हो या कही और कही और सुब सुब बोल लल्ला जे गोकुली तो हमारों घर है हम कही और क्यों जाने लगे बला भाबबन बनते समय रहे गए योगी जी जे भाबन तो दसको पहले बना है तब से यह यहां कैसे पड़ी हो सकती नंदराज नंदराज उगनन जी का संदेशा आयो है उन्होंने आपको छोड़े तलापे बुलायो अभी अधिशीक्र मया सदन प्राप्त करनो सरन ना है वैसे इतना सरम तो माखन चुराने में भी ना लगतो मैं तो ठकको मिट्टी खोद-खोद के थकान हो गई लल्ला और फूर भी लग गई चुले ले माखन खा ले ना मुझे दूदी पीनो है अभी खा ले लल्ला थोड़ी देर में दूद आणके दे दूँगी ले मुझे दूदी चाहिए है बाईया अच्छा दे तिम खोड़ी ठेर जा माईया अभी दोना तीवर भूख लगी है अच्छा रोख अभी लारें हाट हैसो द्रश तो पहले कभी ना देखो गोकुल के आसपाज जित्ते भी गाउं है सभी की तलाब ऐसे ही सुग गये नंदराज मुए का जल भी बहुत गराईम उतर गयो है और इस बार तो ठीक से वर्सा भी ना हुई का विचार है नंद हमें गाउं वालों को इस संकट के बारे में सुचित कर देनों चाहिए था कि वो इसके लिए तैयार हो सके नहीं भीया अभी गोकुल के पास अपनी गयाओं को चराने के लिए परियाप्त मात्रा में चारा उप्लम तो जलाशेयों और फूओं में जल्भी है एसे में इतनी सिग्र उन्हें बताने से सब लोग घबरा जाएंगे हाँ तो उन्हें ना बताना ही सही होगो सही तो जे होगा भीया के हम इस संकट का समाधान निकाल ले इससे पहले की बहुत देर हो जाए ले ना अधिक गरम है ना अधिक ठंडा फिले क्या हुओ लल्ला अभे दो दूद पीना था अप्पी क्यों ना रांग पीनो है तो आप क्या आच्छे आज पीले लल्ला देख मैं आको कित्ता काम पड़ो है तो मेरा अच्छा लल्ला है ना आज पीले कल मैं अपने हाथ से पिलाएगी आप पिलाओगी तब भी पेट भरेगो ना तो मैं फूकाई रह जाँगो होच चतूर है तू कुछ ना कुछ करके अपनी बात मनमाही ले तो है आजा सिगर पीले नटखट करेंगा है ना रायन दूद आटने के बाद धांडी चूले पीछ खोड़ दिये अतर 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 लला मैया को कोई मेरी चिंता ही ना है केवल गजराय मक्हवन वस्त्र माखन और दूद मात पुपून है इनके लिए और क्या था उगाओ लेप्ट को लेप्ट को लेप्ट को कोई भगवान को छोड़कर संसारिक वस्तों की और भागेगो तो भगवान तो रुष्ठ होंगे ही पर ये काना रुष्ठ होकर करने क्या वाले हैं मैया को आज कल में चिन्ता है ना राती आओ वानल मराच तुम्हें मेरे सची मेतर हो इसलिए केवल तुम आयो मेरा कश्ट आदा करने पतो है मैया का मल भरगे हो है मुझसे तबी तुम्हें मेरी च्छाय मेरी भू इन सब के स्थान पर अन्वस्तों है मात्वपन हो गई है उनके लिए इसलिए पूरा भी दुना भी लाया पीछ में उलकी चली गई जिसका दूत तो इधर ही रहा हो अभी तक देखो पूछने भी ना आई अरे मेरे पाक तो इत्ता है था सुजार तो अच्छा है सखा और वैसे यही तो था फूगू की साइधा करने के लिए कर दो दोगा तो आई कर दो हाँ पर्णना बासिन, जगेस ने करो! अबंढं है झाल तानहा मती मानो पर जब यह अपने ही घर में चोरी करेगो ना तो मानना पड़ेगो जशो दाजी झाल